तो आज फिर से हम आप लोगों के लिए हिंदुस्तान की सबसे डरावनी घटनाओं में से किसी एक घटना के बारे में बताने आए हैं। तो ये घटना है 1990 के दशक की घटना है और ये घटना बेंगलोर के दो गांवों में घटित होती थी और वो दो गांवों के नाम है मल्लेश्वरम और दूसरा नाम है राजाजी नगर। अब ये जो घटना है, इस घटना में होता क्या है, एक औरत होती है जो कि मल्लेश्वरम गांव और राजाजी नगर गांव के घरों के बाहर जाके दरवाजे खटखटाया करती थी और उसी के साथ ये उस घर के सदस्यों में से किसी एक सदस्य की आवाज़ निकाला करती थी।
बाहर आओ, गेट खोलो।
अब किसी ये क्या करती थी, आवाज़ निकाला करती थी। अब इससे क्या होता था कि उस घर के जो सदस्य होते थे वो ये सोचते थे कि यार हमारा कोई जो फैमिली मेम्बर है वो बाहर है, वो हमको बुला रहा है, तो वो क्या करते थे, गेट खोलने जाते थे। अब ऑब्वियस बात है यार कि जब भी जैसे कि कोई भी आपका फैमिली मेम्बर आपका आ, आवाज़ दे करके आपका गेट खटखटाएगा तो आप क्या करेंगे, गेट खोलने जाएंगे। तो उसी तरह से वो लोग भी क्या करते थे कि अपना गेट खोलने जाते थे और जैसे ही वो गेट खोलते थे तो वो औरत उन लोगों को अपना शिकार बना लिया करती थी। तो स्टार्टिंग में, शुरुआती दिनों में जो ये घटना है इतनी ज़्यादा प्रचलित नहीं हुई और इतनी ज़्यादा प्रचलित नहीं हुई इस वजह से गांव वालों ने इस घटना पर विश्वास नहीं किया। लेकिन जैसे जैसे टाइम निकलता गया, समय बढ़ता गया, वैसे वैसे ये घटना भी क्या होती गई, बढ़ती गई। अब जैसे जैसे ये घटनाएं बढ़ती गई तब जाके गांव वालों ने इस बात पर विश्वास किया कि यहाँ गांव में एक ऐसी औरत है जो लोगों को अपना शिकार बनाती है। अब उसके बाद से वहाँ पर आपके राजा राजाजी नगर गांव में और एक मल्लेश्वरम गांव में ये होने लगा कि रात को छः बजे के बाद हर घर के जो दरवाजे होया करते थे वो बंद हो जाया करते थे। कोई भी आदमी घर के बाहर नहीं निकला करता था, भले ही कितना ही अर्जेंट काम क्यों ना आया हो। छः बजे के बाद हर घर के दरवाजे बंद हो जाया करते थे। उसी के बाद मैं आपको एक मल्लेश्वरम गांव का एक आदमी है उसकी घटना बताता हूँ। मल्लेश्वरम गांव का एक आदमी है जो अपनी माँ के साथ रहा करता था। अब उसकी माँ कहीं बाहर गई हुई थी।
अब रात को रात को वो औरत क्या करती है, उसकी माँ की आवाज़ में उसकी माँ की आवाज़ में उसको आवाज़ देती है और गेट खटखटाती है। तो उस आदमी को ये लगता है कि यार ये मेरी माँ है, तो वो जा कर के अब उसका गेट खोलता है, घर का गेट खोलता है। अब जैसे ही वो गेट खोलता है वो तो देखता है कि वो उसकी माँ नहीं थी, वो औरत थी, जिसको गांव वाले डाकन और चुड़ैल के नाम से बोलते थे। तो जिसने जैसे देखा कि वो उसकी माँ नहीं है, वो डाकन और चुड़ैल है, तो वो जो औरत होती है वो उसको भी अपना शिकार बना लेती है। फिर कुछ ही दिन बाद, कुछ ही दिन बाद राजाजी नगर के गांव की बात आती है। वहाँ पर क्या होता है, एक औरत आ, एक औरत के साथ ये घटना घटती है। रात की बात है, वो औरत अपने पति के साथ सो रही होती है। अब रात को जो वो औरत है, दूसरी औरत की मैं बात कर रहा हूँ, डाकण की, डाकण चुड़ैल जिसके, जिसको गांव वालों ने नाम दिया था, तो वो जो डाकण होती है वो रात को उस लड़की के जो अपने हस्बैंड के साथ सो रही होती है, तो उस घर के, उस लड़की के घर पर जाती है और गेट पर टक टक की आवाज़ देती है और उसके पति की आवाज़ से उस लड़की को बुलाती है। पर जैसे ही वो उठती है तो वो लड़की एकदम शौक हो जाती है, क्योंकि उसका पति तो उसके बगल में सोया हुआ रहता है। तो वो सोचती है कि मेरा पति यहाँ पर है तो बाहर कौन है। तो उसके माइंड में ये आता है कि यार ये तो वही डाकण है जो लोगों को अपना शिकार बनाती है। तो अब वो डर की वजह से क्या करती है, वो डर की वजह तो वो बहुत ज़्यादा डर जाती है। पर वो हिम्मत दिखा करके क्या करती है, वो खिड़की के पास जाती है और वो वहाँ पर देखती है कि कौन है, तो उसको वहाँ पर कोई नहीं दिखता। तो वो लौट करके वापस अपने बेड की तरफ जाई जाती है। फिर से उसको गेट के खटखटाने की आवाज़ आती है और उसके पति के पुकारने की आवाज़ आती है। तो फिर से वो लड़की वापस विंडो की तरफ जाती है और कांपती हुई आवाज़ में यूँ बोलती है, नालेबा। नालेबा कन्नड़ भाषा का एक शब्द है जिसका हिंदी में मीनिंग होता है कल आना। तो ये जो नालेबा वर्ड है इतना प्रचलित हो गया बेंगलोर के अंदर, बेंगलोर के जो दो गांव थे वहाँ पर इतना ज़्यादा प्रचलित हो गया कि हर घर के गेट की, हर घर के दरवाजे पर नालेबा वर्ड लिखा मिलता है। लोगों को उस डाकन, उस चुड़ैल से छुटकारा पाने का केवल यही एक उपाय उन लोगों को मिला था, जिससे उन लोगों ने क्या करा था, अपने घर के दरवाजे के बाहर, हर घर के दरवाजे के बाहर नालेबा लिखवा दिया था। बस यही एक कहानी थी।
तो जो ये घटना है, इस घटना के ऊपर हमारे सामने एक मूवी भी है, उस मूवी का नाम है STRee. I hope कि आप लोगों को ये स्टोरी बहुत पसंद आई होगी।